खा के निखाती हूं मैं इसको कान बिलीज बहुत ही तेश्टी पपॉली बली है देख सकते हैं मैंने कैबिज को काट की रख लिया है देखे कैबिज में रख लिया है और अब इसे गरम पानी में वाश करोंगी तब खौलते हुए पानी में डालोंगी विकाज इसमें बहुत माइन में केड़े होते हैं आपको पता है तो वह बहुत ही प्रॉब्मेटिक हो जाते हैं अगर आपके बॉड़ी में बहुच गए इसलिए मैं इसको अभी बॉइल करने का रही हुए अच्छे से एक्दम ओके लिए आपने को चलिए पानी गरम उचुका है पानी में बबल्स आ चुके हैं इसको उतार लेती हुए तम तगड़वाल श्रीम आ रहा है अब यह दिखें हैं अब ऐसे बॉड़ा करें गे अधिर मैं क्या करूंगे सारी कैबच को ठाओ के इसमें डाल दीए को उसकोलते हुए पानी में डाग दिया है जिससे की इसमें आगर कोई क्लेवा गारा हूँ तो वो मुझे अगर उनकी विज़से हम लोगों को दिक्कत म तो इसमें चले जाते हैं और अमने फटाफट ऐसे बड़ा वाले चन्मी मैंने सुचा कोई रूखा करें इसमें निकालना से दूकर दिया है यह पकोडी जो है यह बहुत ही टेस्टी बनती है मतला थोड़ी सी यूनिक टाइप की पकोडी अपसे पहले कमाई इसमें मिक्स करने की मैदा ना लिया मैंने ना यह हुआ लगधाद एक तप यह हुआ लगधाद आधा तप और गुर्याओ मैंने थोड़ा सा वी इतना सा बेशन है जो थर्ड चीश होगी वो पॉर्ण फ्लोर होगी तो मैंने पहुआ अथी जरा सा लिया है युए चोनल कश्मस को थोड़ा सा लिए हुए अ कर दो एक शूटार चमच मट अबस इसको थोड़ा सा गेला रिस्फि गफना आधि की हो जईला है तो मैं अ बहुआ है अदो ये भुना हुआ जीरा धनिया थोड़ा सा Cme कर देंगे कि पुशा लेंगे जीरा धनिया और ये मिल्चे का बंढ़ा हुआ कि अग्टीया अग्या है कर दो इतना साइटितक इतना सामे ब्लची फमें ले से बीकर घरने ताटस Not यह अब मुझे मिक्स करना है बस चलिए पिर्म आपको दिखाती हूं उसको और एक मिनट हरी मिल्स भी डाल दिए तो मैंने यह चार हरी मिल्स ली है जो कि मैं इसमें डालूँगी तो मैंने चार लिए थे पर मैंने एक छोड़िया और पीन काट लिए तो कि ठोड़ा सब्सरा पानी के जगवध है इसके बाद उस हिसाब से मिसमें फुर्वासा पानी एड़ कर देंगे अगर आप इसमें पहले पानी डाल देंगे तो ये गीला हो सकता है फिर क्या है आपकी पपोरी अच्छी नहीं मिलेंगी जो बैटर है वो खराब जाएगा इसमें आपको और बहुत दो चार-चारमच, बहुत थ्पाना ये इतना ज्यादा पानी के है आप मात्या ज़ल पानी के है अब लिभ्ष्कित माभ्यु बस मुझे लगता है इनफ इस एनफ आफ बैटार है वो मस्त बनके रेडी है यह देखिए अब इसको भजिया कहें जो कहें आपकी जो भजिया होती है मुझाई स्टाइल फूर चैसी ही बनती है बढ़ी हां बैटार बनके रेडी है पकोड़ी के लिए तो बस अमने फटापटी से बना देटा है कि आपको दिखाते हूं सब्सक्राइब करें तेल डाल देथे अकनाई में और तेल जो ठाहि हुआ हो रही है फिर है तो चल्टेक है फिर जड़ा सर डालके गें पेश्ट कता है है को यतने हमारा फूरा साओर गरम है इतना इसको निकालते हैं तब तक यतने हमारा गरम हो जाएगा तो प्रशुर में प्रश्वरे लगाना चाहिए रवार से नमस्कार कर लेटाए रवार कर लिघ्रुटियों परड़ाहिए नाशन थोड़ा खाएंगे अनहल्डी नसे है पर इसमें डिस ग्रेंग लेव सी तर ये हो गया है आइली तो ग्रेंग लेवस का मतलब नतिन हो चुका है तो मैं आपसे बाते भी करें रही हो और बखनी पकवरियां भी बना ले रहे हैं अब लेवस का फ्लेम जो है वो भी त्वड़ा मीडियम किया था पर मैंने हाई कर दिया है अब यह नसे लिए किया था कि पहले वन पकवरिज़ा वो जले ना सारी इवन प्लाई हो आप लगों को इसे थोड़ा पलक पे लिखाती है एक साथ थोड़ी टूद गया है देखा कै अधी जो मेरा रोज का है और जो आज मेरा डालूंगी और अधी बाहर नहीं जाना हुआ है और मैं कहीं बाहर जाओंगी तो मैं आपको लखनौ के जो कुछ अधी जो कि आपको प्लेस है वह दिखाने वाली है तो आप सब्सक्राइब कि निकाल लेते हैं तो चल्जे में इसे अब मिकाल लेती है डर्मागरम पकॉई जो है निकलने के जो गिल्कु लिए रड़ी हो चुती है अंधर थोड़ी से वाईली हो जाती है अधी आप पर इस दिन तो चंटा है, इन ताल लेते हैं, सो दूसरी पकोड़ी के लिए मैंने डाल दिया है, कर्धाई में रितम जल चुकी है, क्योंकि मेरा जोख्ले में बहाल ज़दा हाई है, फ्लेम को थोड़ा से है, मेडियम दोगे दाजिए, मेरी एक पकोड़ी बनके रड़ी है, इसंब पहान के लिए चले, मैं अपर इसे थोड़की खती हूं, चुछ फिर भरे अच्छा है, क्रीक थोड़ा सा मै ब्यास में दोग दीट कर देती हूं, थोड़ा सा कर्ता है, मैं अपर ग्वरेन, सो सूफर स्निश बताईरे, प्र आपको कैसी लगये, अगर अखी लगये तो please मेरी वीडियो को share and like जरूर करिएगा अगर नए है तो मेरी चैनल पर subscribe करके जाएगा बबाई take care guys सब तक के लिए मिलते अपने next video में and अगर कोई query होगी तो मैं last में कहा दे रही हूँ जरूर पूछ लिजेगा